Hello friend, this is Alpana Singh. तो चलिए फ्रेंड देखिए आज हम फिर से आप सभी लोगों के लिए home science MA second semester paper three जो आपका है आरंभिक बाल्यावस्था में अभिभावकता, okay, parenting in early childhood. ठीक है फ्रेंड्स, तो देखिए आज के जो आपका ये हमारा क्लास है, ठीक है, हमने देखिए सुबह आप लोगों को वन मिनट, ठीक है, हाँ चलिए ठीक है, देखिए सुबह हम आप लोगों को फिफ्टी क्वेश्चन की क्लास दिए थे, ठीक है, और देखिए फ्रेंड्स वो सारे ही क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अभी को देखिए फिर से हम आप सभी लोगों को आ, शाम के टाइम है, ठीक है, इवनिंग टाइम है, इसमें हम आप सभी लोगों को फोर्टी क्वेश्चंस लेकर के आए हैं फ्रेंड्स। तो चलिए सबसे पहले फटाफट से आप लोग हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब कर लीजिए फ्रेंड्स, ठीक है। चैनल है at the rate learn with Alpana. Okay friends देखिए, और आप सभी अपने दोस्तों में भी शेयर करिए और जो लोग आपसे जूनियर होंगे, ठीक है, उन्हें भी शेयर करिएगा, क्योंकि आने वाले समय में मैं हमेशा इसी पर आप लोगों को होम साइंस ही पढ़ाऊंगी, ठीक है। और जो लोग टेट सीटेट की तैयारी करते हैं उन लोग भी इस चैनल पर टेट सीटेट की तैयारी कर सकते हैं, ठीक है, कराई जाती है। ओके फ्रेंड्स, तो चलिए सबसे पहले हम लोग अपना पहला क्वेश्चन देखेंगे क्या है, ठीक है। देखिए हमने 50 क्वेश्चन वहाँ पे कंप्लीट किया था, तो अब हम लोग 51 यानी कि इक्यावन क्वेश्चन से यहाँ पर स्टार्ट करेंगे। ओके चलिए देखिए हमारा पहला क्वेश्चन क्या है। देखिए हमारा पहला क्वेश्चन है कि स्फूर्ति अवस्था कहा जाता है, ठीक है, यानी कि जो स्फूर्ति की अवस्था है वो किसे कहा जाता है, ठीक है। पहला ऑप्शन है शैशवावस्था, दूसरा है किशोरावस्था, तीसरा ऑप्शन है प्रौढ़ावस्था और चौथा ऑप्शन है आपका बाल्यावस्था। ओके, तो यहाँ पर देखिए जो आपका स्फूर्ति की अवस्था कहा जाता है वो आपकी बाल्यावस्था को कहा जाता है। ओके फ्रेंड्स, तो यहाँ पर देखिए जो सबसे करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो आपका ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट होगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो आपका राइट ऑप्शन होगा वो आपका बाल्यावस्था, यानी कि जो स्फूर्ति की अवस्था कहलाती है वो बाल्यावस्था की कहलाती है। ओके चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। देखिए अगला क्वेश्चन है, सबसे पहले फ्रेंड्स हम आप सभी लोगों को बता देते हैं कि देखिए जो आपका ये पेपर है, ठीक है, आरंभिक बाल्यावस्था में अभिभावकता, ठीक है, देखिए कुछ क्वेश्चन आपके परिवार से होंगे, ठीक है, कुछ माता पिता से होंगे और ज़्यादातर आपके क्वेश्चन जो होंगे वो बाल्यावस्था से होंगे, ठीक है, इसलिए मैंने इस टाइप के क्वेश्चन लिए हुए हैं, ठीक है। और देखिए इतना मेरा एक्सपीरियंस कहता है, ठीक है, कि जैसे कि दोनों पेपर आप लोगों के बहुत ही अच्छे गए थे फ्रेंड्स, तो उम्मीद करते हैं ये भी पेपर आपका बेहतरीन जाएगा, ठीक है, उन दोनों पेपर से भी अच्छा जाएगा, ठीक है। तो बस केवल आप लोग मेहनत करते रहिए, पढ़ाई करते रहिए, ठीक है। और जो भी वीडियो है क्लास को उसको देखते रहिए, दो दो तीन तीन बार देखिए, कॉपी पेन लीजिए, उसका नोट्स भी बनाइए अगर आप लोगों को कुछ नहीं याद हो रहा है तो, ठीक है। और सभी लोग कंटिन्यू चैनल पर बने रहिए, पढ़ते रहिए। देखिए क्वेश्चन है, संवेदना एक ज्ञान की पहली सीढ़ी है, यह कथन। पहला ऑप्शन है मानसिक विकास है, दूसरा है शारीरिक विकास है, तीसरा है ध्यान का विकास है और चौथा है भाषा का विकास है, ठीक है। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया है कि जो संवेदना है, ठीक है, जो संवेदना है वो एक ज्ञान की पहली सीढ़ी है, ये कथन क्या है। तो देखिए फ्रेंड्स ये आपका मानसिक विकास है, ठीक है, जो संवेदना होता है ये आपकी पहली सीढ़ी है और ये कथन जो है वो मानसिक विकास है, ठीक है। मानसिक विकास से ही तात्पर्य आपके संवेदना की होती है, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन आपका हो जाएगा, ऑप्शन नंबर फर्स्ट बिल्कुल राइट है फ्रेंड्स, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा क्या है।
देखिए क्वेश्चन है कि इस अवस्था को, सॉरी किस अवस्था को होगा, देखिए फिर से यहाँ पर टाइपिंग में गलती हो गई है फ्रेंड्स, ठीक है, यहाँ पर किस अवस्था रहेगा, ठीक है, किस अवस्था को मिथ्या परिपक्वता की अवस्था कहा जाता है, ठीक है, मिथ्या पक्वता या फिर मिथ्या परिपक्वता की अवस्था कहा जाता है, ठीक है। पहला ऑप्शन है शैशवावस्था, दूसरा है बाल्यावस्था, तीसरा है किशोरावस्था और चौथा है प्रौढ़ावस्था, ठीक है। तो देखिए जो मिथ्या, सॉरी किस अवस्था को मिथ्या परिपक्वता का काल भी कहा जाता है या फिर समय कहा जाता है, ठीक है, आप या फिर आप इसे जो भी मान लीजिए कि किस काल को मिथ्या परिपक्वता की अवस्था कहा जाता है, ठीक है, आप जो भी मानेंगे फ्रेंड्स वो आपका क्या होगा, मिथ्या परिपक्वता की जो अवस्था होती है वो देखिए यहाँ पर बाल्यावस्था ही होगा, ठीक है। देखिए जो कल के क्वेश्चन आएँगे फ्रेंड्स, और सबसे पहले आप लोगों को हम ये बता देते हैं कि बाल्यावस्था से देखिए फ्रेंड्स बहुत ही ज़्यादा क्वेश्चन फंसेंगे, ठीक है, लेकिन आप लोग ध्यान दीजिएगा उसमें शैशवावस्था और किशोरावस्था से भी क्वेश्चन पूछे जाएँगे, क्योंकि देखिए जो आपका पहला पेपर है वो किशोरावस्था एवं युवावस्था है, ठीक है। तो देखिए मिक्सअप क्वेश्चन फ्रेंड्स जरूर आएँगे, तो इस बात को आप लोग भूलिएगा नहीं, और थोड़ा बहुत देखिए पहली वीडियो में जा करके आप लोग किशोरावस्था के बारे में थोड़ा सा रिविजन जरूर करिएगा, ठीक है। चलिए, और कुछ क्वेश्चन हमने भी लिए होंगे एक दो, और ये सारे ही क्वेश्चन फ्रेंड्स मैंने ही टाइप किए हैं आज के, ठीक है, आप सभी लोगों के लिए। चलिए देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन क्या है। देखिए क्वेश्चन है कि बालक का विकास परिणाम है, ठीक है, जो बालक का विकास है वो परिणाम है किसका। पहला ऑप्शन है वंशानुक्रम का, दूसरा है वातावरण का, तीसरा है वंशानुक्रम तथा वातावरण की अंतःक्रिया का, और चौथा है आर्थिक कारकों का, ठीक है। तो देखिए फ्रेंड जो बालक का जो विकास होता है, ठीक है, इसका परिणाम होता है, तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन होगा वो आपका हो जाएगा ऑप्शन सी, वंशानुक्रम तथा वातावरण की अंतः प्रक्रिया का, ठीक है। जो बालक का विकास है इसी का परिणाम है वास, वंशानुक्रम एवं वातावरण, ठीक है। देखिए मैंने आपको पहले ही बताया है जहां पर आपका वंशानुक्रम तथा वातावरण आता है बालक के विकास के संबंध में, ठीक है, उसे आप लोग उसी ऑप्शन को टिक करेंगे, उसको छोड़ किसी को नहीं करेंगे, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए क्वेश्चन है अगला कि वन मिनट, ठीक है, विकास कभी न समाप्त होने वाली प्रक्रिया है, यह विचार किससे संबंधित है। शायद फ्रेंड्स ये एक क्वेश्चन आपका पिछले क्लास में चला गया है क्या, चलिए कोई बात नहीं। देखिए यदि आप लोगों के क्वेश्चन जो है रिपीट हो जा रहे हैं तो आप लोग इससे रिवीजन कर लीजिए, ठीक है। ऐसा ना बोलिए कि मैम एक ही क्वेश्चन बार बार ली है, ठीक है। इससे हमने ये सोचने, मतलब मेरा कहने का ये मतलब है कि हम जो भी अगर क्वेश्चन आप लोगों के रिपीट हो रहे हैं तो आप लोग का रिवाइज हो जाए, ठीक है। तो देखिए जो विकास कभी न समाप्त होने वाली प्रक्रिया है, यह विचार किससे संबंधित है। पहला ऑप्शन है एकीकरण सिद्धांत, दूसरा है अंतःक्रिया का सिद्धांत, तीसरा है अंतः संबंध का सिद्धांत और चौथा है निरंतरता का सिद्धांत, ठीक है।
तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर पूछा गया है कि विकास कभी ना समाप्त होने वाली प्रक्रिया है, तो ये आपका अंतःक्रिया का सिद्धांत होगा, ठीक है। और जो अंतः सम, सॉरी, अंतः संबंध का सिद्धांत होगा ये बिल्कुल नहीं होगा फ्रेंड्स, अंतःक्रिया का नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पर पूछा जा रहा है विकास कभी समाप्त होने वाली प्रक्रिया नहीं है, ठीक है। तो ये आपका निरंतरता, यानी कि जो विकास होता है फ्रेंड्स वो निरंतर आपका होता रहता है, ठीक है, गर्भावस्था से लेकर के मृत्यु पर्यंत तक, ठीक है, यानी कि जब तक मृत्यु नहीं होती है तब तक आपका विकास होता रहता है। और जो वृद्धि होता है फ्रेंड देखिए वो एक निश्चित समय तक जा करके वो रुक जाती है, ठीक है। वृद्धि से तात्पर्य आपका ग्रोथ हो गया, लंबाई हो गया, भार हो गया, आकार हो गया, ठीक है। लेकिन जो विकास है फ्रेंड्स वो दिखाई नहीं देता है, लेकिन वो विकास होता जाता है, ठीक है। तो देखिए जो आपका क्वेश्चन आता है कि विकास में जो परिवर्तन होते हैं फ्रेंड्स वो गुणात्मक होते हैं, ठीक है, यानी कि आप उसे माप नहीं सकते, वो गुणों में होता है, ठीक है। आप क्या माप सकते हैं कि आपका व्यवहार कितना अच्छा है? कोई कहेगा कि मेरा व्यवहार एक किलो का है या दो किलो का है, एक केजी के है, ऐसा तो बिल्कुल नहीं होता है। लेकिन देखिए जो वृद्धि है, ठीक है, आप उसे माप सकते हैं, ठीक है, कितना वजन है, आकार है, भार है, ठीक है, तौल सकते हैं, हाँ एक के जी है, दो लीटर है, तीन लीटर है, ठीक है, आपकी लंबाई कितनी है, फाइव फीट की है, सिक्स फीट की है, ठीक है। तो इस प्रकार से देखिए जो वृद्धि के क्वेश्चन होते हैं उसको आप माप सकते हैं, लेकिन विकास के नहीं माप सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो आपका निरंतरता का सिद्धांत है फ्रेंड्स वो बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है। आज की क्लास में देखिए फ्रेंड्स जितना हमसे हो सकेगा हम आप लोगों के साथ डिस्कस करेंगे, समझाएंगे, ठीक है, ताकि आप लोग के क्वेश्चन जो है वो गलत ना हो। बहुत लोगों के देखिए फ्रेंड्स गोले कलर करने में गलती हो जा रहे हैं, ठीक है, तो थोड़ा सा एकाग्र होकर के गोला को कलर करिए, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। अगला क्वेश्चन है, व्यक्तिगत शिक्षार्थी एक दूसरे से खाली स्थान में भिन्न होते हैं, यानी कि जो व्यक्तिगत शिक्षार्थी होते हैं फ्रेंड्स वो एक दूसरे से किसमें भिन्न होते हैं, ठीक है। तो पहला ऑप्शन है वृद्धि एवं विकास के सिद्धांतों, ठीक है, और दूसरा है विकास की दर, तीसरा है विकास क्रम और चौथा है विकास की सामान्य क्षमता। ओके, तो देखिए फ्रेंड जो व्यक्तिगत शिक्षार्थी एक दूसरे से यानी कि किन में भिन्न होते हैं, ठीक है, तो यहाँ पर देखिए जो राइट ऑप्शन होगा वो आपका क्या हो जाएगा, विकास की दर में, ठीक है, यानी कि जो आपका विकास का दर होता है फ्रेंड्स इसमें व्यक्तिगत शिक्षार्थी जो होते हैं वो एक दूसरे से भिन्न होते हैं, ठीक है। तो राइट ऑप्शन जो होगा वो आपका ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट होगा फ्रेंड्स, विकास की दर। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, हमारा क्वेश्चन क्या है। देखिए अगला क्वेश्चन है कि एक अध्यापक की दृष्टि में कौन सा कथन सर्वोत्तम है, ठीक है, यानी कि जो एक अध्यापक है, ठीक है, तो उसकी दृष्टि में, मान लीजिए आप लोग अध्यापक हैं तो आप लोगों की दृष्टि में सबसे सर्वोत्तम कथन कौन सा है। पहला ऑप्शन है प्रत्येक बच्चा सीख सकता है, दूसरा है कुछ बच्चे सीख सकते हैं, तीसरा है अधिकतर बच्चे सीख सकते हैं और लास्ट आपका चौथा ऑप्शन है बहुत कम बच्चे सीख सकते हैं, ठीक है। तो देखिए आप एक अध्यापक हैं, मान लीजिए, जैसे मान लीजिए कोई अभिभावक ही है, ठीक है, तो उसके दृष्टि में सबसे कथन जो सर्वोत्तम है वो कौन सा होगा फ्रेंड्स। तो यहाँ पर देखिए जो सबसे करेक्ट ऑप्शन होगा वो आपका हो जाएगा कि प्रत्येक बच्चा जो है वो सीख सकता है, ठीक है। तो राइट ऑप्शन यहाँ पर होगा फर्स्ट। देखिए कुछ बच्चे सीख सकते हैं ऐसा बिल्कुल नहीं होना चाहिए अध्यापक की दृष्टि में, ठीक है। अधिकतर बच्चे सीख रहे हैं ऐसा भी बिल्कुल नहीं, बहुत कम सीख रहे हैं ऐसा भी नहीं, बल्कि क्या होना चाहिए कि जो प्रत्येक यानी कि एक एक बच्चा यानी कि सभी बच्चे जो हैं वो सीख सकते हैं, ठीक है। ऐसा कोई व्यक्ति नहीं है फ्रेंड्स कि जो सीख नहीं सकता है, बशर्ते उसको सिखाने वाले अच्छे होने चाहिए, ठीक है। यदि आप लोगों को देखिए कहीं से कोई हेल्प नहीं मिलता होम साइंस के क्लासेस में तो जाहिर सी बात है फ्रेंड्स देखिए क्वेश्चन तो कम सॉरी मार्क्स जो है वो आपके कम आते हैं, लेकिन देखिए आप लोगों को हेल्प मिल रहा है, ठीक है। एक तरह से आप लोगों को गाइडलाइन मिलती जा रही है, ठीक है। तो आप लोग अच्छे मार्क्स ला रहे हैं, ठीक है। और हमें भी बहुत खुशी है फ्रेंड्स कि हमारे पढ़ाए गए स्टूडेंट बहुत अच्छे ही मार्क्स ला रहे हैं, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स सबसे पहली बात एक और आप लोगों को बता देना है कि जो लोग टॉप करेंगे, ठीक है, अपने कॉलेज में, वो लोग हमारे यूट्यूब पर एक बार हमें कमेंट करके जरूर बताएंगे हमारे किसी भी वीडियो पर, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। अगला क्वेश्चन है आपका, पहले ही देखिए खाली स्थान है, उसके बाद दिया है कि अवस्था तक बालक की दृष्टि एवं श्रवण इंद्रिया इंद्रियां, ठीक है, श्रवण इंद्रियां पूर्ण विकसित हो चुकती हैं, यानी कि कौन सी अवस्था तक या फिर कितने अवस्था तक के बालक की जो दृष्टि है, ठीक है, श्रवण इंद्रिय है, इंद्रियां हैं, ठीक है, वो पूर्ण विकसित हो जाती हैं। तो पहला ऑप्शन है तीन से तीन अथवा चार वर्ष, दूसरा ऑप्शन है छः अथवा सात वर्ष, सी ऑप्शन है आठ अथवा नौ वर्ष और डी ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं, ठीक है। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर जो आपसे क्वेश्चन पूछा गया है कि कितने अवस्था तक जो बालक की दृष्टि है और श्रवण इंद्रियां हैं पूर्ण विकसित हो जाती हैं, तो यहाँ पर जो करेक्ट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स वो आपका होगा आठ से लेकर के नौ वर्ष तक, ठीक है। देखिए जो बालक आठ से नौ वर्ष की अवस्था में होते हैं इनकी जो दृष्टि एवं श्रवण इंद्रिय होती हैं, ठीक है, ये पूर्णतः विकसित हो जाती हैं। ओके फ्रेंड्स, तो जो राइट ऑप्शन आपका बनता है वो आपका हो जाता है option number C is the right, बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। देखिए अगला क्वेश्चन है कि यहाँ पर फ्रेंड्स इस हो गया है, यहाँ पर बार बार मिस्टेक हो जा रहा है, ठीक है। चलिए कोई बात नहीं, थोड़ा सा ही मिस्टेक है, यहाँ पर किस होगा, ठीक है। किस अवस्था में बालकों में नई खोज करने की और घूमने की प्रवृत्ति बहुत अधिक बढ़ जाती है, ठीक है। आपको बताना है कि ऐसी किस सॉरी ऐसा कौन सी अवस्था है जिसमें नई खोज करने और घूमने की प्रवृत्ति अधिक बढ़ जाती है, ठीक है। तो पहला ऑप्शन है शैशवावस्था, दूसरा है उत्तर बाल्यावस्था, तीसरा है किशोरावस्था और चौथा है प्रौढ़ावस्था। ओके, तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर जो सबसे करेक्ट आपका ऑप्शन हो जाएगा कि किस अवस्था में नई खोज और घूमने की प्रवृत्ति जो अधिक प्रबल होती है या फिर बढ़ जाती है, ठीक है, वो किस अवस्था में होती है, तो वो आपकी उत्तर बाल्यावस्था में होती है, ये आप लोग ध्यान दीजिएगा, ठीक है। उत्तर बाल्यावस्था में बच्चों को जो नई खोज करने की प्रवृत्ति होती है, घूमने की प्रवृत्ति होती है, ठीक है, ये आपका उत्तर बाल्यावस्था में होता है, यानी कि जो राइट ऑप्शन होगा यहाँ पर वो आपका ऑप्शन नंबर सेकंड बिल्कुल करेक्ट है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स क्या है।
देखिए क्वेश्चन है अगला कि निम्नलिखित में से कौन समस्या समाधान की वैज्ञानिक पद्धति का पहला चरण है, ठीक है। आपको देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर समस्या समाधान से संबंधित एक क्वेश्चन दिया गया है, ठीक है। हमने देखिए फ्रेंड्स कुछ क्वेश्चन मिक्स कर लिए हैं, बाकी सब आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर समस्या समाधान की वैज्ञानिक पद्धति का पहला चरण कौन सा है, ठीक है। पहला ऑप्शन है प्राकल्पना की सॉरी प्राकल्पना का परीक्षण करना, दूसरा है समस्या के प्रति जागरूकता, और तीसरा है प्रासंगिक जानकारियों को एकत्र करना, चौथा है प्राकल्पना का निर्माण करना, ठीक है। तो देखिए फ्रेंड जो समस्या समाधान की वैज्ञानिक पद्धति का पहला चरण होता है वो क्या होता है, तो वो आपका होता है समस्या के प्रति जागरूक होना। सबसे पहले आप समस्या के प्रति जागरूक होंगे, ठीक है, तभी आप समस्या का समाधान कर पाएंगे। तो सबसे पहला जो आपका आ, पहला चरण होता है, ठीक है, वो आपका होता है समस्या के प्रति जागरूक होना, ठीक है। तो जो राइट ऑप्शन फ्रेंड्स होता है वो आपका ऑप्शन नंबर बी है, वो बिल्कुल करेक्ट है। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। देखिए अगला क्वेश्चन है कि बाल्यावस्था होती है, ठीक है, आपको बताना है कि बाल्यावस्था जो है वो कितने वर्ष तक होती है, ठीक है, पाँच वर्ष तक, बारह वर्ष तक, इक्कीस वर्ष तक, इनमें से कोई नहीं। तो देखिए फ्रेंड्स आप सभी लोगों को पता है कि किशोरावस्था हमारा तेरह से स्टार्ट हो जाता है, तो जाहिर सी बात है कि जो हमारा बाल्यावस्था है वो बारह वर्ष तक ही होगा। ओके, वन मिनट फ्रेंड्स, थोड़ा सा वेट, थोड़ा मैं पानी पी लूँ, मुँह सूख गया है। चलिए ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ पर देखिए जो आपका ऑप्शन नंबर बी है बारह वर्ष तक, ठीक है, ये बिल्कुल करेक्ट है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। अगला क्वेश्चन है विकास शुरू होता है, ठीक है, यानी कि जो आपका विकास है फ्रेंड्स वो कब से शुरू हो जाता है, ठीक है। पहला ऑप्शन है बाल्यावस्था से, और दूसरा ऑप्शन है प्रसव पूर्व अवस्था से, तीसरा है शैशवावस्था से, और चौथा है पूर्व बाल्यावस्था से, ठीक है। तो देखिए फ्रेंड्स हमने आपको पहले ही बताया है कि जो विकास होता है वो गर्भावस्था से लेकर के, यानी कि जब तक बच्चा गर्भ में रहता है, ठीक है, उसके बाद जब तक उसकी मृत्यु नहीं होती, यानी कि मृत्यु पर्यंत तक उसका विकास होता रहता है, ठीक है। तो देखिए जो विकास शुरू होता है वो आप का कब से शुरू होता है फ्रेंड्स, तो वो देखिए आपका जो यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन होगा वो होता है प्रसव पूर्व अवस्था से, ठीक है, यानी कि जब तक बच्चे का जन्म नहीं होता है उसके पहले से ही जब बच्चा गर्भ में आ जाता है उसी टाइम से उसका विकास होना शुरू हो जाता है, ठीक है। और सबसे पहले विकास किस चीज़ का होता है फ्रेंड्स, तो वो आपके होता है सिर का, ठीक है। सबसे पहले देखिए सिर का, यानी कि सिर का निर्माण होता है, उसके बाद फिर आपके अन्य अंगों का होता है, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहला जो आपका ऑप्शन होगा सेकेंड, ठीक है, बिल्कुल करेक्ट है फ्रेंड्स, प्रसव पूर्व अवस्था से विकास शुरू हो जाता है, यानी कि गर्भावस्था से ही, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है।
देखिए हमने ये क्वेश्चन आप लोगों को बताया है फ्रेंड्स, लेकिन हमने फिर से ले लिया है कि विकास कैसा परिवर्तन है, ठीक है। बहुत लोगों को फ्रेंड्स नहीं समझ में आता है, इसलिए मैंने एक दो क्वेश्चन को रिपीट किया है ताकि आप लोगों का रिवीजन अच्छे से हो सके, ठीक है। तो विकास कैसा परिवर्तन है, गुणात्मक, रचनात्मक, गणनात्मक, नकारात्मक। तो देखिए फ्रेंड्स जो विकास है वो आपका गुणात्मक परिवर्तन है, ओके। यहाँ पर जो राइट ऑप्शन होगा वो आपका ऑप्शन फर्स्ट हो जाएगा, ठीक है। हमने देखिए विकास और वृद्धि के बारे में इतने डिटेल में और इतने बेहतरीन तरीके से आप लोगों को समझाया है फ्रेंड्स कि आप लोग भूलना नहीं, ठीक है। और देखिए जो वृद्धि विकास है फ्रेंड्स आप लोग का जो ये चाइल्ड डेवलपमेंट है, ठीक है, सिलेबस। और देखिए जब आप लोग का प्रैक्टिकल होता है तो जो एग्जामिनर आती हैं छोटे छोटे क्वेश्चन ज़्यादातर पूछती हैं, ठीक है। जैसे वृद्धि क्या होता है, विकास क्या होता है, ठीक है, इस इससे रिलेटेड, ठीक है, ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। एक क्लास फ्रेंड्स हम आप लोगों को चलाएंगे कि सॉरी कि जो आपका प्रैक्टिकल होता है उसमें किस टाइप के क्वेश्चन कैसे कैसे क्या पूछे जाते हैं, ठीक है। तो ये हम जरूर चलाएंगे एग्जाम के बाद, ठीक है। तो आप लोग फ्रेंड्स ज़रूर आइएगा हमारे <laughs> चैनल पे, ठीक है, एक बार अपना क्लास ज़रूर लीजिएगा प्रैक्टिकल का कि वाइवा आप लोगों को कैसे देना है, ठीक है, किन चीज़ों का ध्यान देना चाहिए, कैसे बात करनी चाहिए, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले तो हम लोग अपने क्वेश्चन को कंटिन्यू करते हैं। यहाँ पर देखिए फर्स्ट ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। देखिए फ्रेंड्स अब हमारा यहाँ पर अगला क्वेश्चन है कि किस आयु काल में मानसिक विकास अपने उच्चतम सीमा पर पहुंच जाता है, ठीक है। यानी कि जो मानसिक विकास है फ्रेंड्स वो अपने उच्चतम सीमा पर पहुंच जाता है 10 से लेकर 15 वर्ष तक, 15 से 20 वर्ष, और तीसरा ऑप्शन है 20 से 25, और आपका डी ऑप्शन है 5 से 10 वर्ष, 10 वर्ष तक, ठीक है। तो आपसे देखिए फ्रेंड्स पूछा गया है कि किस आयु काल में जो मानसिक विकास है वो उच्चतम सीमा पर पहुंचता है, ठीक है, यानी कि यहाँ पर उच्च सीमा पर पहुंच जाता है। तो वो देखिए आपका जो होगा पाँच सॉरी पंद्रह से लेकर के बीस वर्ष, ठीक है। ये देखिए इसी वर्ष में, ठीक है, इसी आयुकाल यानी कि किशोरावस्था में जो मानसिक विकास होता है वो अपनी उच्चतम सीमा पर पहुंच जाता है, ठीक है। हालांकि देखिए आपका नब्बे परसेंट जो यानी कि जो मस्तिष्क का विकास होता है, मानसिक विकास, वो आपका बाल्यावस्था में कंप्लीट हो जाता है फ्रेंड्स। लेकिन लास्ट एज में जाते जाते जो संपूर्ण आप कह सकते हैं ना कि संपूर्ण मस्तिष्क का विकास यानी कि उच्चतम सीमा तक पहुँच जाता है, तो वो आपका किशोरावस्था में पहुँचता है, ठीक है। और किशोरावस्था के लास्ट यहीं पंद्रह से लेकर के बीस वर्ष की आयु तक। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। और देखिए फ्रेंड्स क्वेश्चन बहुत ज़्यादा मैंने बड़ा नहीं बनाया है, ठीक है, क्योंकि मुझे भी दिक्कत होते हैं बड़े बार बार करने में, ठीक है। तो मैंने इतने साइज़ के क्वेश्चन बनाए हैं और आप लोग देखिए हॉरिजॉन्टल मोड में मोबाइल को करके देखिएगा, ठीक है, तो आप लोगों को क्वेश्चन अच्छे समझ में आएंगे। और आप लोगों के जो यूट्यूब की क्वालिटी है फ्रेंड्स थोड़ा सा बढ़ा लीजिएगा, दो सौ चालीस पे या फिर तीन सौ साठ पे देखेंगे तो बहुत ही अच्छे तरीके से आप लोगों को दिखेगा। ओके, चलिए क्वेश्चन देखते हैं क्या है हमारा। देखिए अगला क्वेश्चन है, ये क्या हो जा रहा है बार बार भाई।
चलिए देखिए क्वेश्चन है कि बच्चे का पहला शिक्षक कौन होता है, ठीक है। जो बच्चा है फ्रेंड्स उसका पहला शिक्षक कौन होता है? पहला ऑप्शन है माहौल, दूसरा है शिक्षक, तीसरा है माता पिता और चौथा है इनमें से कोई नहीं। तो देखिए फ्रेंड्स जो बच्चे का पहला शिक्षक होता है वो उसके माता पिता यानी कि पेरेंट्स होते हैं, अभिभावक होते हैं, ठीक है। यहाँ पर देखिए माता पिता की जगह पर अभिभावक भी आ सकता है, ठीक है। तो आप लोग क्वेश्चन को अच्छे से पढ़िएगा ध्यान से और क्वेश्चन को फ्रेंड्स बहुत ही शालीनता से, बहुत ही धैर्य से दीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन बनता है आपका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाता है। ओके, चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं और देखते हैं क्या है। देखिए अगला क्वेश्चन है कि शिक्षक एवं विद्यार्थी, ठीक है, शिक्षक एवं विद्यार्थी के मध्य संबंध होने चाहिए, यानी कि जो शिक्षक और विद्यार्थी है फ्रेंड्स, या फिर आप इसे बालक और अभिभावक भी ले सकते हैं इस टाइप से क्वेश्चन, ठीक है। तो उसके मध्य जो संबंध होता है वो कैसा होना चाहिए? पहला ऑप्शन है स्नेह का, दूसरा है विश्वास का, तीसरा है सम्मान का और चौथा है ये सभी। तो देखिए फ्रेंड जो शिक्षक एवं विद्यार्थी के मध्य संबंध होने चाहिए वो आपके ये तीनों ही होने चाहिए, यानी कि स्नेह, विश्वास और सम्मान, ठीक है। तो करेक्ट ऑप्शन जो आपका बन जाता है वो आपका ऑप्शन नंबर फोर यानी कि डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है कि जो शिक्षक एवं विद्यार्थी के मध्य संबंध होना चाहिए वो स्नेह, विश्वास और सम्मान, ठीक है, ये तीनों का ही होना चाहिए। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। देखिए अगला क्वेश्चन है कि मानसिक विकास को प्रभावित करने वाले कारक हैं, ठीक है। देखिए फ्रेंड सबसे पहले तो आप लोग बहुत ही ये इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन, ठीक है, कि जो मानसिक विकास को प्रभावित करने वाले कारक है वो कौन-कौन से हैं, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले हम लोग यहाँ पर अपने ऑप्शन देखते हैं क्या क्या है। पहला है वंशानुक्रम, जो कि बिल्कुल सही है फ्रेंड्स, ठीक है। और जो आपका देखिए हमने पहले बताया है कि जो आपका वंशानुक्रम और वातावरण आता है ये बिल्कुल करेक्ट हो जाते हैं यदि ये दोनों अलग अलग ऑप्शन में भी दिए हैं, ठीक है, और तीसरा ऑप्शन में दोनों दिया है तो आप लोग दोनों को टिक करिएगा, ठीक है। जो मानसिक विकास को प्रभावित करते हैं ये वंशानुक्रम तो आपके फर्स्ट होते ही हैं, और दूसरे नंबर पर परिवार का वातावरण, ये भी बिल्कुल करेक्ट होता है, और तीसरा है परिवार की सामाजिक स्थिति, ये भी ठीक है। तो यहाँ पर देखिए जो मानसिक विकास को प्रभावित करते हैं करने वाले कारक हैं ये आपके ये तीनों ही हो जाएंगे। तो राइट ऑप्शन जो बनेगा ये आपका उपर्युक्त सभी हो जाएगा, ठीक है। तो जो करेक्ट ऑप्शन बनता है फ्रेंड्स तो आपका ऑप्शन नंबर फोर यानी कि डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। I hope friends आप सभी लोगों को हमारे क्वेश्चन का समझाने का जो तरीका है वो आप लोगों को समझ में आता होगा, ठीक है। और क्वेश्चन भी आप लोगों को बहुत अच्छे समझ में आते होंगे। देखिए फ्रेंड जो आप लोगों के सेकेंड पेपर में क्वेश्चन फंसा था वृद्धावस्था से, देखिए हमने चार क्वेश्चन बताए थे और चारों क्वेश्चन आप लोगों के वृद्धावस्था से फ्रेंड्स एकदम सटीक क्वेश्चन पूछा था, ठीक है। तो यदि आप लोगों ने अगर ध्यान से पढ़े होंगे वृद्धावस्था के बारे में तो आप लोग का एक भी क्वेश्चन उन चारों में से गलत नहीं हुआ होगा। देखिए क्वेश्चन है कि एक पूर्व विद्यालय बालक कहता है, ठीक है? देखिए, आप लोगों को यही पढ़ना ही है पूर्व विद्यालय बालक के बारे में, ठीक है? पूर्व विद्यालय कहता है कि सूरज आज उदास है, बालक निम्नलिखित में से किस संप्रत्यय की अभिव्यक्ति कर रहा है, ठीक है? यानी कि जो बालक है वो विद्यालय तो जाता नहीं है, वो उसकी जो एज है वो विद्यालय जाने के पहले है। और देखिए फ्रेंड्स, जो पूर्व विद्यालय बालक का एज होता है वो तीन से लेकर के छः वर्ष तक होता है, ओके? और देखिए ये एज आना ज़रूरी है, क्वेश्चन में आ सकता है आप लोगों के एग्जाम में, जो प्रारंभिक बाल्यावस्था का एज होता है वो कितना होता है, तो वो आप लोग फ्रेंड्स तीन से लेकर के छः वर्ष लगाइएगा, ठीक है? ये रास के अनुसार है और बहुत ही हद तक सही है, ठीक है? तो देखिए यहाँ पर जो क्वेश्चन पूछा है कि जो बालक है वो कहता है सूर्य आज उदास है, बालक निम्नलिखित में से किस संप्रत्यय की अभिव्यक्ति कर रहा है? पहला है सजीव चिंतन, दूसरा है केंद्रीयता, तीसरा है पारंपरिकता और चौथा है विषय सॉरी वस्तु स्थायित्व, ठीक है? तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स जो सबसे करेक्ट ऑप्शन होगा वो आपका हो जाएगा सजीव चिंतन, ठीक है? जो राइट ऑप्शन होगा वो आपका सजीव चिंतन हो जाएगा, यानी कि उसे ऐसा लगता है, उसमें सजीवता उसे दिखती है कि जो सूर्य है आज वो उदास है, ठीक है? तो यहाँ पर सजीव चिंतन बनता है। और देखिए ये पूर्व विद्यालयी बालक से क्वेश्चन पूछे गए हैं, ओके। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। देखिए अगला क्वेश्चन है कि बालक, ठीक है, बालक के निम्न में से कौन सा सामाजिक संपर्क का स्रोत सबसे प्रारंभिक और सबसे अधिक चलने वाला है, ठीक है? यानी कि जो बालक है, ठीक है, उसको बताना है आपको कि सामाजिक संपर्क का स्रोत सबसे प्रारंभिक और सबसे अधिक चलने वाला है। सबसे पहला ऑप्शन है शिक्षक, दूसरा है परिवार, तीसरा है सहकर्मी और चौथा है मित्र, ठीक है? तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर जो आपका करेक्ट ऑप्शन होगा वो आपका क्या हो जाएगा, परिवार, ठीक है? ये देखिए आपके परिवार से क्वेश्चन लिए गए हैं फ्रेंड्स, ठीक है, कि जो बालक है वो निम्न में से कौन सा सामाजिक संपर्क का स्रोत सबसे प्रारंभिक और सबसे अधिक चलने वाला है, यानी कि सबसे पहले वो देखिए फ्रेंड्स परिवार में ही आता है और सबसे अधिक जो उसके साथ चलने वाला है उसका परिवार ही है, न कि शिक्षक और ना ही सहकर्मी और ना ही मित्र, ठीक है। देखिए आप सभी लोगों को पता होगा कि शिक्षक हैं, ठीक है, तो आप लोग देखिए फ्रेंड जहाँ जहाँ पढ़े होंगे वहाँ पे अलग अलग टीचर मिले होंगे, ठीक है, हर जगह तो एक ही टीचर आप लोगों के साथ गए नहीं होंगे। सहकर्मी यानी कि जो आपके साथ कार्य कर रहे हैं, ठीक है, जो आपके साथ कार्य कर रहे हैं वो भी देखिए फ्रेंड्स हर जगह आपके साथ नहीं हो सकते हैं, ठीक है, कभी आपको ज़रूरत पड़ेगी तो हर जगह आपके साथ वो नहीं आएंगे और ना ही आपके मित्र आएंगे। लेकिन फ्रेंड्स देखिए जो एक परिवार होता है कि आप लोगों को कहीं भी कहीं मतलब किसी से भी किसी भी घड़ी, ठीक है, कभी भी मुसीबत आए या फिर कोई भी समस्या प्रॉब्लम आए, आपका परिवार आपके साथ हमेशा होगा, ठीक है। तो सबसे देखिए जो सबसे अधिक चलने वाला है, ठीक है, वो आपका परिवार ही है, ठीक है। तो राइट ऑप्शन जो होगा वो आपका ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। देखिए अगला क्वेश्चन है कि बालक के भाषा विकास में मुख्य मुख्य योगदान देने वाली संस्था है, यानी कि जो बालक का भाषा विकास है, ठीक है, इसमें जो मुख्य योगदान देने वाली संस्था है वो कौन सी है? तो सबसे पहला ऑप्शन यहाँ पर हो जाएगा आपका फ्रेंड्स परिवार, दूसरा है विद्यालय, तीसरा है जनसंचार माध्यम और चौथा है पत्र पत्रिकाएँ। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर थोड़ा सा क्वेश्चन जो है वो ध्यान से देखिएगा कि क्या पूछा है, ठीक है। जो बालक है वो भाषा विकास के मुख्य योगदान देने वाली संस्था है। तो देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले बच्चा कहाँ आता है? वो तो अपने परिवार में ही आता है। तो जाहिर सी बात है फ्रेंड्स कि उसका जो भाषा विकास होता है, ठीक है, उसके भाषा विकास में मुख्य योगदान उसके परिवार का ही होगा, क्योंकि वो सबसे पहले परिवार में एंट्री करता है, उसके बाद वो विद्यालय में जाता है, ठीक है, फिर उसके बाद जन सॉरी जनसंचार माध्यम में, यानी कि अगल बगल, ठीक है, अगल बगल लोगों से मिलता है, फिर उसके बाद पत्र पत्रिकाएं आती हैं। तो देखिए जो सबसे करेक्ट ऑप्शन होगा कि जो भाषा विकास में मुख्य योगदान देती हैं वो आपका परिवार है। ओके, तो राइट ऑप्शन देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए जो है वो बिल्कुल करेक्ट है। ओके, अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा क्या है। देखिए अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सी संज्ञानात्मक प्रक्रिया है, ठीक है, यानी कि कौन सी संज्ञानात्मक प्रक्रिया है। पहला ऑप्शन है खेलना, दूसरा है प्रवृत्ति क्रियाएं, तीसरा है चिंतन और चौथा है दौड़ना, ठीक है। तो देखिए फ्रेंड्स जो संज्ञानात्मक प्रक्रिया है वो कौन है इसमें से, तो यहाँ पर जो करेक्ट ऑप्शन आपका बनेगा वो आपका है चिंतन, ठीक है। ये देखिए संज्ञानात्मक प्रक्रिया है, ठीक है, तो ये आपके चिंतन से संबंधित है। ओके, तो राइट ऑप्शन जो है वो आपका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। देखिए क्वेश्चन है फ्रेंड्स, हमने देखिए ये क्वेश्चन आप लोगों को समझाया था, फिर आ ही गया है, ठीक है। विकास प्रारंभ होता है, देखिए फ्रेंड्स ये सारे क्वेश्चन आपके इस यानी कि जो थर्ड पेपर का बुक है, ठीक है, इसमें ये सारे ही क्वेश्चन मिल रहे हैं, ठीक है। तो मैंने सिलेबस से यानी कि जो सिलेबस है उसी के अकॉर्डिंग मैंने क्वेश्चन का यानी कि जो क्वेश्चन है उसको हमने तैयार किया है, ठीक है। तो देखिए जो विकास प्रारंभ होता है हमने आपको बताया है गर्भावस्था से, ठीक है, न कि शैशव शैशवावस्था, न कि किशोरावस्था, न कि बाल्यावस्था, ठीक है। यानी कि विकास तो सभी अवस्थाओं में होता है, लेकिन पूछा है क्वेश्चन कि विकास प्रारंभ होता है तो सबसे पहले वो गर्भावस्था से ही होता है, ठीक है। तो जो राइट ऑप्शन फ्रेंड्स बनेगा वो आपका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट होगा, ठीक है, गर्भावस्था। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, हमारा क्वेश्चन क्या है। और देखिए फ्रेंड्स आज के जो आपके क्लास हैं थर्ड पेपर के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है, तो दोनों क्लास आप लोग जरूर अटेंड करिएगा, जरूर देखिएगा। क्वेश्चन है सीखना है, ठीक है, सीखना है एक जटिल, यानी कि जटिल क्या है, मानसिक प्रक्रिया है, शारीरिक प्रक्रिया है, सामाजिक प्रक्रिया है, नैतिक प्रक्रिया है। तो देखिए फ्रेंड्स सीखना है एक, ठीक है, क्या होगा, तो ये आपका मानसिक प्रक्रिया, ठीक है, आपके मानसिक प्रक्रिया के द्वारा ही आप कोई भी चीज़ सीख पाते हैं या फिर नहीं सीख पाते हैं, ठीक है। सबकी देखिए जो मानसिक शक्ति होती है एक बराबर नहीं होती है, ठीक है, अलग-अलग होती है, ठीक है।
कोई होता है बहुत ही जल्दी सीख लेता है, यानी कि जिसका आईक्यू लेवल ज़्यादा होता है फ्रेंड्स, वो देखिए एक चीज़ को एक ही बार में ग्रहण कर लेता है, सीख लेता है। लेकिन देखिए जिसका आईक्यू लेवल अच्छा नहीं होता है, वो किसी भी चीज़ को सीखने में उसे टाइम लगता है, तो ये आपकी सीखना जो है वो आपकी मानसिक प्रक्रिया से संबंधित है, ठीक है। राइट ऑप्शन यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर ए जो है वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। देखिए अगला क्वेश्चन है कि मिथ्या परिपक्वता का काल कहा जाता है, ठीक है। जो मिथ्या परिपक्वता का काल कहा जाता है फ्रेंड्स, वो किसे कहा जाता है? पहला ऑप्शन है आपका शैशवावस्था, दूसरा है बाल्यावस्था, तीसरा किशोरावस्था और चौथा है प्रौढ़ावस्था। तो देखिए फ्रेंड, जो मिथ्या परिपक्वता का काल कहा जाता है वो आपकी बाल्यावस्था को कहा जाता है, ठीक है। जितने भी फ्रेंड्स देखिए मैंने बाल्यावस्था के क्वेश्चन बताए हैं, आप लोग उसे ध्यान से देखिएगा, ठीक है। क्वेश्चन फंसने की ज़्यादा संभावनाएँ हैं, ठीक है। तो देखिए जो मिथ्या परिपक्वता का काल कहा जाता है ये आपके बाल्यावस्था को कहा जाता है, ठीक है। राइट ऑप्शन जो होगा वो आपका ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। अगला क्वेश्चन है, नवजात शिशु जन्म लेता है तो वह होता है। देखिए फ्रेंड्स ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, और ये परिवार वाले चैप्टर में थोड़ा सा दिया हुआ था, ठीक है, तो मैंने सोचा कि इससे क्यों ना एक क्वेश्चन बना लिया जाए, तो मैंने बना लिया कि जो नवजात शिशु होता है वो जन्म लेता है तो वह होता है सामाजिक, असामाजिक, ये दोनों इनमें से कोई नहीं। तो देखिए फ्रेंड्स सबसे पहले आप लोग जान लीजिए कि जो नवजात शिशु होता है वो तो वो ना ही सामाजिक होता है और ना ही असामाजिक होता है, ठीक है, वो ये दोनों ही नहीं होता है, ठीक है। उसे तो कुछ पता ही नहीं होता है जो वो समाज में आता है, यानी कि जब वो जन्म लेता है, ठीक है, तो वो ना ही सामाजिक होता है और ना ही असामाजिक होता है, ठीक है। तो जो राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स वो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर थर्ड बिल्कुल करेक्ट होगा, ठीक है, कि जो आपका शिशु जो है, ठीक है, वो जन्म लेता है तो न ही सामाजिक होता है और न ही असामाजिक होता है, ठीक है। वो देखिए फ्रेंड्स वो तो नितांत ही असहाय दशा में होता है, जिसका लालन पालन होता है, ठीक है, देख रेख होता है, सेवा सेवा सुविधा जो भी आप मान लीजिए इसे, ठीक है, और जो उत्तरदायित्व तो होता है ये इनके माता पिता और परिवार के अन्य सदस्यों पर होता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो सबसे करेक्ट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स वो आपका ये दोनों हो जाएगा। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। देखिए फ्रेंड जो भी हमने क्वेश्चन लिया है बहुत ही अच्छे लेवल के क्वेश्चंस लिए हैं, ठीक है। क्वेश्चन है कि सीखने का आदर्श काल माना जा माना गया है, ठीक है, यानी कि जो सीखने का आदर्श काल है वो किसे माना गया है। पहला ऑप्शन है, देखिए पहला ऑप्शन है शैशवावस्था, ठीक है, दूसरा है बाल्यावस्था, तीसरा है किशोरावस्था और चौथा है प्रौढ़ावस्था। तो देखिए फ्रेंड जो सीखने का आदर्श काल माना गया है वो आपकी बाल्यावस्था को माना गया है, ठीक है, यानी कि जो सीखने का आदर्श काल होता है, देखिए बाल्यावस्था में जो बच्चे होते हैं बहुत ही जिज्ञासु प्रवृत्ति के होते हैं, ठीक है, उनको सीखने सिखाने का ही बहुत ही बड़ा शौक रहता है, ठीक है। तो ये जो सीखने का आदर्श काल है ये आपके बाल्यावस्था से संबंधित है, यानी कि बाल्यावस्था में होता है। तो जो करेक्ट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स वो आपका ऑप्शन नंबर बी जो है वो बिल्कुल करेक्ट होगा, ठीक है।
चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। और देखिए फ्रेंड थर्ड पेपर के हमने जितने पिछली वीडियो डाली हैं, ठीक है, जो यानी कि आपका वन मंथ टू मंथ पहले का होगा और एक अभी फिलहाल का कुछ दिन पहले का होगा, सात आठ दिन, ठीक है, उन दोनों वीडियो को फ्रेंड जरूर देखिएगा, उसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। और उन जो यानी कि उन दोनों में क्वेश्चन है मैंने रिपीट नहीं किया है, ठीक है, कि आप लोग बोलेंगे कि मैम क्वेश्चन आपने रिपीट कर दिया इसलिए मैंने क्वेश्चन को रिपीट नहीं किया है, तो आप लोग जरूर से उन दोनों वीडियो को देखिएगा। उस दोनों वीडियो से फ्रेंड्स हंड्रेड परसेंट हम श्योर हैं कुछ ना कुछ क्वेश्चन जरूर फंसेंगे, ठीक है, तो आप लोग पढ़िएगा उसको जरूर। चलिए अब हम लोग अपने अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन है कि विकास के चरणों के संबंध में, ठीक है, विकास के चरणों के संबंध में दो से छः वर्ष तक की अवस्था को क्या कहा जाता है। तो देखिए फ्रेंड, जो दो से लेकर के छः वर्ष तक की अवस्था को कहा जाता है वो क्या कहा जाता है? प्रारंभिक बाल्यावस्था, दूसरा ऑप्शन है मध्य बाल्यावस्था, तीसरा है शैशवावस्था और चौथा है किशोरावस्था। तो देखिए फ्रेंड, जो आपके दो से छः वर्ष की अवस्था है वो आपका यहाँ पर प्रारंभिक बाल्यावस्था कहलाएगा, ठीक है, प्रारंभिक बाल्यावस्था। और देखिए फ्रेंड, जो आपके रॉस साहब हैं, ठीक है, उन्होंने तीन वर्ष से लेकर के छः वर्ष तक आपकी प्रारंभिक बाल्यावस्था माना है। चलिए, लेकिन यहाँ पर देखिए क्वेश्चन में आप लोग देख लीजिए कि क्या दिया है, दो से लेकर के छः वर्ष तक। तो अगर आप लोगों को केवल किसी का राइटर का नाम लेकर के नहीं आएगा, केवल पूछ देता है कि प्रारंभिक बाल्यावस्था की एज कितनी होती है, तो आप लोग दो से लेकर के छः वर्ष तक लगाइएगा फ्रेंड्स। यदि आप लोगों के राइटर के नाम लेकर पूछ देता है रॉस के अनुसार, तो वहाँ पर आप लोग तीन से लेकर के छः वर्ष तक लगाइएगा। ओके, तो यहाँ पर जो बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है वो आपका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा कि जो दो से लेकर के छः वर्ष तक की अवस्था होती है वो प्रारंभिक बाल्यावस्था होती है, ठीक है। और देखिए फ्रेंड, जो उत्तर बाल्यावस्था होती है वो कितने तक होती है, छः से लेकर के बारह वर्ष तक। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। देखिए अगला क्वेश्चन है कि किस आयु में बच्चे शब्दों के खेल में शामिल हो सकते हैं और ऐसे चुटकुलों और पहेलियों को पसंद कर सकते हैं जिनमें शब्दों का खेल शामिल हो, ठीक है। यानी कि आपसे पूछा गया है कि कितने वर्ष के जो आयु हैं, ठीक है, वो शब्दों के खेल में शामिल हो सकते हैं और ऐसे चुटकुलों और पहेलियों को पसंद कर सकते हैं जिनमें शब्दों का खेल शामिल हो। पहला ऑप्शन है बारह वर्ष, दूसरा है एक वर्ष, तीसरा है तीन वर्ष और चौथा है सात वर्ष, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर जो करेक्ट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स वो आपका हो जाएगा तीन वर्ष, ठीक है। तीन वर्ष तक के जो बालक होते हैं फ्रेंड्स वो शब्दों के खेल में शामिल हो सकते हैं, ठीक है, और चुटकुलों या पहेलियों को भी पसंद कर सकते हैं। ओके, तो यहाँ पर राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। देखिए अगला क्वेश्चन है कि विकास की किस अवस्था में बच्चे कल्पनाशीलता वाले खेल में सक्रिय रूप से भाग लेते हैं। यानी कि जो कल्पनाशील वाले, ठीक है, बच्चे होते हैं वो सक्रिय रूप से भाग लेते हैं। शैशवावस्था, प्रारंभिक बाल्यावस्था, मध्य बाल्यावस्था, किशोरावस्था, ठीक है।
तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर क्वेश्चन किया गया है कि जो बच्चे होते हैं कल्पनाशील वाले खेल में सक्रिय रूप से भाग लेते हैं, वो आपका देखिए राइट ऑप्शन जो है वो आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, प्रारंभिक बाल्यावस्था, ठीक है। प्रारंभिक बाल्यावस्था से फ्रेंड देखिए जितने भी क्वेश्चन हैं वो आप लोग जरूर उसको याद करिएगा, ठीक है। रट्टाफिकेशन यानी कि आप लोग रट्टा मारिएगा, क्वेश्चन जरूर फंसेंगे, ओके। तो जो देखिए कल्पनाशील वाले बच्चे होते हैं सक्रिय रूप से भाग लेते हैं, वो आपके बाल्यावस्था में होते हैं, ठीक है, प्रारंभिक बाल्यावस्था में। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। देखिए अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सी अधिगम अक्षमता, ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सी अधिगम क्षमता अक्षमता सुसंगत रूप से लिखने को, सॉरी, लिखने की क्षमता को प्रत्यक्ष रूप से प्रभावित करती है। यानी कि एक बार फ्रेंड्स हम लोग फिर से क्वेश्चन को समझ लेते हैं कि कौन सी अधिगम अक्षमता सुसंगत रूप से लिखने की क्षमता को प्रत्यक्ष रूप से प्रभावित करती है। देखिए जो पढ़ने की क्षमता होती है फ्रेंड्स वो डिसलेक्सिया होती है, ठीक है, और जो लिखने की क्षमता होती है, चलिए हम लोग देखते हैं क्वेश्चन में क्या है। पहला ऑप्शन है डिस्कैलकुलिया, दूसरा है डिसग्राफिया, तीसरा है डिसलेक्सिया और चौथा है डिस्प्रेक्सिया। तो देखिए फ्रेंड जो डिस्कैलकुलिया होती है, ठीक है, ये आपकी गणितीय संबंधी जो कठिनाइयाँ होती हैं उससे संबंधित होती हैं। और यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स लेखन से संबंधित है, तो यहाँ पर राइट ऑप्शन जो होगा वो आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर भी बिल्कुल करेक्ट, डिसग्राफिया, ठीक है। जो डिसलेक्सिया होता है वो पढ़ने से होता है फ्रेंड्स, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए जो लिखने से संबंधित अक्षमता है, ठीक है, वो आपके डिसग्राफिया कहलाती है, ठीक है। इसी से प्रत्यक्ष रूप से प्रभावित होती है, बच्चा लिख नहीं पाता है जो बच्चा डिसग्राफिया से ग्रसित होता है, ओके। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स क्या है। सभी लोगों को फ्रेंड्स क्वेश्चन समझ में आ रहे होंगे और सभी लोग फटाफट से अपने सभी दोस्तों में फ्रेंड्स शेयर करिए और सभी लोग लाइक सब्सक्राइब करते रहिए चैनल को, ओके, ताकि हम भी थोड़ा सा मोटिवेट होते रहें कि हाँ जो लोग हैं मुझे भी लाइक कर रहे हैं, ठीक है, मेरी क्लास को आप लोगों के क्वेश्चन फंस रहे हैं, ठीक है, तो थोड़ा सा मोटिवेट आप लोग मुझे करिए, हम आपको करेंगे। चलिए क्वेश्चन है देखिए कि मध्य बाल्यावस्था की अवधि क्या है, ठीक है। जो देखिए मध्य बाल्यावस्था की अवधि है वो क्या है। पहला ऑप्शन है यहाँ पर जन्म से पाँच वर्ष, दूसरा है जन्म से ग्यारह वर्ष और तीसरा है छः से ग्यारह वर्ष और चौथा है आपका ऑप्शन ग्यारह वर्ष से उससे अधिक, ठीक है फ्रेंड्स। देखिए जो मध्य बाल्यावस्था की अवधि है, ठीक है, यदि केवल प्रारंभिक बाल्यावस्था, मध्य बाल्यावस्था, सॉरी उत्तर बाल्यावस्था में आप लोग विभाजित करेंगे तो वो दो से लेकर के छः वर्ष तक, ठीक है, आपका प्रारंभिक बाल्यावस्था हो जाएगा और मध्य बाल्यावस्था जो होती है, सॉरी उत्तर बाल्यावस्था वो छः से लेकर के बारह वर्ष होगी, होगी, ठीक है। लेकिन उसे आप तीन भागों में डिवाइड करेंगे मध्य बाल्यावस्था तो वो आपका छः से लेकर के ग्यारह वर्ष हो जाएगा, ठीक है, और जो ग्यारह बारह वर्ष होगा, ठीक है, वो आपका उत्तर बाल्यावस्था हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए जो मध्य बाल्यावस्था की अवधि है फ्रेंड्स वो आपका छः से लेकर के ग्यारह वर्ष तक की है, ओके। तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन है बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है।
देखिए फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन है कि परिवार के प्राणीशास्त्रीय कार्य के अंतर्गत क्या-क्या आता है, ठीक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट फ्रेंड्स क्वेश्चन है, जो नीचे के हमने टॉप टेन क्वेश्चंस लिए हैं, ये देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो बिना ही वीडियो को स्किप किए आप लोग देखिएगा, ठीक है। जो परिवार के प्राणीशास्त्रीय कार्य हैं फ्रेंड्स, उसके अंतर्गत क्या-क्या आते हैं। सबसे पहला ऑप्शन है आपका यौन संबंधी इच्छाओं की पूर्ति, दूसरा है संतानोत्पत्ति, तीसरा है प्रजाति अस्तित्व को संभव बनाती है, ठीक है, और चौथा है देखिए यहाँ पर उपर्युक्त सभी, ओके। चौथा ऑप्शन क्या है, उपर्युक्त सभी। तो देखिए फ्रेंड, जो परिवार के प्राणीशास्त्रीय कार्य के अंतर्गत आते हैं, ठीक है, सबसे पहला तो आपका देखिए यौन संबंधी इच्छाओं की पूर्ति, यानी कि जो प्राणीशास्त्रीय कार्य हैं परिवार के, उसमें सबसे पहला आपका और सबसे इंपॉर्टेंट होता है कि जो यौन सॉरी यौन संबंधी इच्छाएँ हैं उसको पूर्ण किया जाए, यानी कि पूर्ति हो, ठीक है। और दूसरा आपका होता है फ्रेंड्स संतानोत्पत्ति, यानी कि देखिए आप सभी लोग जानते होंगे शादी ब्याह होता है उसके बाद ही संतान की आवश्यकता सबको हो जाती है, नहीं तो घर में कितने लोग एक दूसरे को ताना देने लगते हैं, ठीक है। तो ये देखिए बहुत ही जरूरी है संतानोत्पत्ति भी, ठीक है। और ये आपका देखिए जो संतानोत्पत्ति है फ्रेंड्स, ये आपके प्राणीशास्त्रीय कार्य के अंतर्गत आता है परिवार के, ओके। और देखिए जो तीसरा ऑप्शन है आपका प्रजाति अस्तित्व को संभव बनाती है, ठीक है, यानी कि जो आपकी प्रजाति है वो आपके अस्तित्व को संभव बनाती है, ठीक है। तो ये आपके परिवार के प्राणीशास्त्रीय कार्य के अंतर्गत आती है, ठीक है। तो राइट ऑप्शन देखिए जो आपका हो जाएगा वो यहाँ पर होगा उपर्युक्त सभी, ओके, यानी कि ऑप्शन नंबर फोर्थ बिल्कुल करेक्ट है फ्रेंड्स। तो चलिए अब हम लोग अपने अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं, देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा क्या है, ठीक है। देखिए क्वेश्चन है परिवार के शारीरिक कार्य क्या-क्या हैं, ठीक है। जो परिवार है उसके शारीरिक कार्य क्या-क्या है। हमने पहले ऊपर देखा प्राणीशास्त्रीय कार्य, ठीक है। अब हम लोगों ने पढ़ना है हम लोगों को शारीरिक कार्य, ठीक है, परिवार के। तो देखिए फ्रेंड, जो परिवार के शारीरिक कार्य होते हैं, सबसे पहला ऑप्शन है शारीरिक सुरक्षा, जो कि बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है। शारीरिक सुरक्षा बहुत जरूरी है शारीरिक कार्य के अंतर्गत, ठीक है। दूसरा है बच्चों का पालन पोषण, ये भी बहुत जरूरी है फ्रेंड्स। और इस ये देखिए परिवार के शारीरिक कार्य के अंतर्गत आता है बच्चों का पालन पोषण करना। तीसरा है निवास की व्यवस्था, जो कि बिल्कुल सही है फ्रेंड। देखिए परिवार के अंतर्गत ही जो शारीरिक कार्य है उसको निवास की आवश्यकता होती है, ठीक है, यानी कि बच्चा जो है वो कहाँ रहेगा, यानी कि परिवार के किसी भी सदस्य वो कहाँ रहेंगे, तो उन्हें निवास की व्यवस्था करनी बहुत जरूरी होती है, ठीक है। तो देखिए जो आपके परिवार के शारीरिक कार्य के अंतर्गत आते हैं ये आपके तीनों ही आते हैं फ्रेंड्स, ठीक है। तो जो राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स वो आपका उपर्युक्त सभी हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर फोर जो है वो बिल्कुल करेक्ट है, ओके। चलिए अब हम लोग अपने अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं, ठीक है। देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन क्या है।
देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर आपका क्वेश्चन है, परिवार सॉरी पारिवारिक संप्रेषण के माध्यम बताइए, ठीक है, आपको बताना है। हमने देखिए फ्रेंड्स आप लोगों से एक दिन संप्रेषण के माध्यम पूछा था, ठीक है, कि कौन कौन से होते हैं, आप लोग हमें कमेंट कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए था। तो देखिए कुछ ही लोग बताए थे फ्रेंड्स, सभी लोग नहीं बताए थे संप्रेषण के माध्यम, ठीक है, जो कि बहुत ही ईजी है। ओके, तो यहाँ पर देखिए आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि परिवार के सॉरी पारिवारिक संप्रेषण के माध्यम बताइए, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले हम लोग अपने ऑप्शन को देखते हैं। देखिए पहला ऑप्शन है शाब्दिक, ठीक है, यानी कि जो आपका वर्बल होता है, ठीक है, और दूसरा है अशाब्दिक यानी कि नॉन वर्बल होता है फ्रेंड्स, ठीक है, और तीसरा ऑप्शन है ये दोनों, चौथा है इनमें से कोई नहीं। तो सबसे पहले फ्रेंड्स हम लोग समझ लेते हैं कि शाब्दिक अशाब्दिक क्या क्या है, ठीक है। देखिए आप लोग हमारे फ्रेंड्स जो आवाज़ है, ठीक है, ये एक तरह से आप लोगों की श्रव्य सामग्री की काम कर रही है, ठीक है, तो थोड़ा ध्यान से सुनिएगा। देखिए जो पारिवारिक संप्रेषण का माध्यम होता है फ्रेंड्स वो आपका शाब्दिक और अशाब्दिक ये दोनों ही होता है। तो सबसे पहले आप लोग जान लीजिए फ्रेंड्स कि शाब्दिक संप्रेषण में क्या क्या आता है, ठीक है। जैसे देखिए शाब्दिक संप्रेषण में आपका हो जाएगा लिखित, ठीक है, यानी कि रिटर्न, और दूसरा होता है आपका मौखिक यानी कि ओरल, ठीक है, और तीसरा होता है संकेत भाषा, ठीक है। तो ये देखिए आप लोगों का मौखिक, लिखित, ठीक है, और सांकेतिक भाषा जो होते हैं, ठीक है, ये संप्रेषण के माध्यम वो आपके शाब्दिक के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। और देखिए फ्रेंड जो अशाब्दिक के अंतर्गत आते हैं, ठीक है, यानी कि नॉन वर्बल होते हैं, वो होता है दैहिक भाषा, ठीक है, यानी कि बॉडी लैंग्वेज आपकी जो होती है, ठीक है। और दूसरा होता है समय व स्थान अंद सॉरी समय व स्थान अंतराल भाषा, ठीक है, और तीसरा है आपका पार्श्व भाषा, ठीक है, यानी कि पारा लैंग्वेज। तो देखिए फ्रेंड जो आपका पारिवारिक संप्रेषण के माध्यम होते हैं, ठीक है, और जो सबसे उपयुक्त माने जाते हैं फ्रेंड्स वो आपके शाब्दिक ही माने जाते हैं, ठीक है, यानी कि जो वर्बल होते हैं, लिखित, मौखिक और सांकेतिक भाषा, ठीक है। और देखिए जो संपेत सॉरी सांकेतिक भाषा होते हैं फ्रेंड्स वो आपके क्या हो जाते हैं, दृश्य सांकेतिक भाषा, और एक जो होता है वो आपका हो जाता है शब्द सांकेतिक भाषा, यानी कि जो दृश्य होता है विजुअल, ठीक है, और जो शब्द होता है वो आपका ऑडियो विजुअल, ठीक है, ऑडियो होता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड जो पारिवारिक संप्रेषण के माध्यम होते हैं आपके ये दोनों ही हो जाएंगे, ठीक है, शाब्दिक और अशाब्दिक, यानी कि verbal and non verbal verbal, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर देखिए बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है वो आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर थर्ड, ठीक है, बिल्कुल करेक्ट। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा क्या है। देखिए अगला क्वेश्चन है कि किसके अनुसार, ठीक है, माता पिता को सत्य का बोध कराना चाहिए, ठीक है, यानी कि कौन बोला है या फिर किसके अनुसार जो माता पिता हैं उनको सत्य का बोध कराना चाहिए। पहला ऑप्शन है देखिए यथार्थवादियों के अनुसार, दूसरा है आदर्शवादियों के अनुसार, तीसरा ऑप्शन है प्रयोगवाद के अनुसार, और चौथा है उपर्युक्त सभी। तो देखिए फ्रेंड्स माता पिता को सत्य का बोध करना चाहिए ये कौन कहा है, ठीक है, किसके अनुसार कहा गया है, तो देखिए ये आदर्शवादियों के अनुसार कहा गया है, ठीक है। चलिए फ्रेंड्स थोड़ा सा हम लोग इसके बारे में डिस्कस करेंगे, ओके।
देखिए फ्रेंड्स, जो आपके आदर्शवादी होते हैं, ठीक है, इन्हीं लोगों का देखिए मानना था कि जो माता पिता हैं उनको सत्य का बोध कराना चाहिए, यानी कि जो माता पिता हैं, ठीक है, उनको यथार्थ या फिर आप उसे वास्तविक रूप बोल सकते हैं, ठीक है, वास्तविक रूप में जो बालक हैं उनको साथ, ठीक है, उनके साथ कैसा व्यवहार करना चाहिए, ठीक है, और और आप इसे क्या बोल सकते हैं, जैसे कि वास्तविक रूप से बालक का उचित एवं सर्वांगीण विकास कैसे हो सकता है, ठीक है। और देखिए जो आदर्श बालक होते हैं या फिर अच्छे बालक होते हैं, ठीक है, इनका निर्माण कैसे हो सकता है, इसकी जानकारी माता-पिता या फिर अभिभावकों को प्रदान करता है। तो देखिए जो आदर्शवादी लोग थे फ्रेंड्स, उन्होंने यानी कि उनका ही मानना था कि जो माता-पिता हैं उनको सत्य का बोध कराया जाए, जिससे कि वो अपने बच्चों के यानी कि बालकों का जो सर्वांगीण विकास हो, होता है, ठीक है, उसको अच्छे यानी कि अच्छी तरीके से कर सके, ठीक है। तो इसलिए इन लोगों ने माता-पिता को सत्य का बोध कराने चाहिए, ये वाक्य दिए हैं आदर्शवादियों ने। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पर जो करेक्ट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स वो आप लोगों का ऑप्शन नंबर सेकंड हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन है कि बालक के जिज्ञासा को बढ़ाने का कार्य कौन करता है, ठीक है। बताना है फ्रेंड्स कि जो बालक की जिज्ञासा होता है, देखिए जो बाल्यावस्था में बालक होते हैं, ठीक है, वो अत्यंत ही जिज्ञासु प्रवृत्ति के होते हैं, ठीक है, उनको जानने की जो इच्छा होती है वो बहुत ही ज़्यादा होती है, ठीक है। तो आप लोगों को बताना है फ्रेंड्स कि बालक की जिज्ञासा को बढ़ाने का कार्य कौन करता है। पहला ऑप्शन है विद्यालय, और दूसरा है संचार माध्यम, ठीक है, और तीसरा है मित्र मंडली, और चौथा है उपर्युक्त सभी। तो देखिए फ्रेंड, जो बालक के सॉरी बालक का जो जिज्ञासा है उसको बढ़ाने का कौन कार्य करता है। सबसे पहला तो आपका विद्यालय जो होगा वो बिल्कुल सही होगा, ठीक है। विद्यालय में फ्रेंड्स देखिए आपका जो पाठ्यक्रम है, ठीक है, वो बाल केंद्रित पाठ्यक्रम है, ठीक है, शिक्षा का जो माध्यम है वो बाल केंद्रित हो गया है। तो देखिए जो बच्चों की जिज्ञासा है, ठीक है, वो विद्यालय में जैसे कुछ भी उनको जानना रहता है वो अपने टीचर से पूछते हैं और टीचर उन्हें बताते हैं, ठीक है। तो सबसे पहला तो आपका विद्यालय हो जाएगा। दूसरा है संचार माध्यम, यानी कि कोई भी संचार होता है, देखिए बालक आज के डेट के इतने बालक छोटे छोटे हो रहे हैं, फिर भी देखेंगे कि तो आपसे ज़्यादा उन्हें नॉलेज है कंप्यूटर के बारे में, ठीक है, यानी कि एक तरह से मोबाइल जो है उनके लिए एक कंप्यूटर ही है, ठीक है। तो जो बच्चे हैं फ्रेंड्स देखिए वयस्कों से ज़्यादा उनको उनके पास यानी कि ज्ञान है। क्यों ज्ञान है? क्योंकि उन्हें वो जानने की इच्छा रखते हैं, मोबाइल में कुछ ना कुछ करते रहते हैं, ठीक है, तो उन्हें जानने की इच्छा बहुत ज़्यादा है, वो जिज्ञासु प्रवृत्ति के होते हैं, ठीक है। तो संचार माध्यम एक हो जाएगा। और तीसरा है मित्र मंडली। देखिए मित्र मंडली में भी जो बच्चे होते हैं वो बहुत कुछ सीखते हैं, ठीक है, बहुत कुछ उन्हें जानने को मिलता है। तो देखिए ये आपका जो तीनों ऑप्शन है फ्रेंड्स वो बिल्कुल ही करेक्ट हो जाएगा कि जो बालक के जिज्ञासा को बढ़ाने का कार्य करते हैं वो विद्यालय, संचार माध्यम और मित्र मंडली, ये तीनों ही होता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, उपर्युक्त सभी। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है हमारा।
देखिए फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन है कि मनोवैज्ञानिकों द्वारा निम्नांकित में से किसे, ठीक है, मनोवैज्ञानिक जो हैं उन्होंने किसे गंदी अवस्था कहा है, यानी कि जो मनोवैज्ञानिकों द्वारा निम्नांकित में से किसे गंदी अवस्था कहा गया है, शैशवावस्था को, बाल्यावस्था को, किशोरावस्था और चौथा है आपका युवावस्था। तो देखिए फ्रेंड, जो मनोवैज्ञानिक है, ठीक है, वो लोग गंदी अवस्था किसे कहा है, ठीक है, तो उन लोगों ने गंदी अवस्था बाल्यावस्था को कहा है। ओके, तो यहाँ पर देखिए जो राइट ऑप्शन होता है वो आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सेकंड, बिल्कुल करेक्ट फ्रेंड्स। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। देखिए अगला क्वेश्चन है कि बाल्यावस्था में संवेगात्मक विकास को प्रभावित करने वाला प्रमुख कारक है, ठीक है। आपको बताना है फ्रेंड्स कि जो बाल्यावस्था में संवेगात्मक विकास को प्रभावित करने वाला प्रमुख कारक है वो कौन है। पहला ऑप्शन हो जाएगा आपका विद्यालय, दूसरा है परिवार, तीसरा है थकान और चौथा है सामाजिक दशा, ठीक है। तो देखिए फ्रेंड, जो बाल्यावस्था में, ठीक है, संवेगात्मक विकास को प्रभावित करता है ये आपका विद्यालय, परिवार, थकान, ये तीनों ही आपका नहीं होगा, ठीक है। ये संवेगात्मक विकास को प्रभावित नहीं करते हैं, जो करता है फ्रेंड्स वो आपका हो जाएगा सामाजिक दशा, ठीक है। यही देखिए बाल्यावस्था के संवेगात्मक विकास को प्रभावित करने वाला प्रमुख कारक है, ठीक है। तो यहाँ पर जो राइट ऑप्शन बनेगा वो आपका ऑप्शन नंबर फोर्थ जो है वो बिल्कुल करेक्ट होगा फ्रेंड्स। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, हमारा क्वेश्चन क्या है। देखिए अगला क्वेश्चन है कि बाल्यावस्था में बालक के मानसिक विकास को प्रभावित करने वाला प्रमुख कारक है, ठीक है। आपको बताना है कि जो बाल्यावस्था में बालक के मानसिक विकास को प्रभावित करने वाला प्रमुख कारक है फ्रेंड्स वो क्या है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं क्या है मानसिक विकास को प्रभावित करने वाला। पहला ऑप्शन है परिवार, दूसरा है विद्यालय, तीसरा है समाज और चौथा है शिक्षक, ठीक है। तो देखिए फ्रेंड्स, जो बाल्यावस्था में बालक के मानसिक विकास को प्रभावित करने वाला प्रमुख कारक है वो आपका विद्यालय है, ठीक है। देखिए विद्यालय में अनेक प्रकार के बच्चे रहते हैं, ठीक है, और जो उनका मानसिक विकास है उसको प्रभावित होता है, यानी कि कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो पीछे रह जाते हैं, उनका मजाक उड़ा देते हैं, ठीक है। तो जो बच्चे होते हैं वो थोड़ा सा या उनमें हीन भावना आ जाती है, ठीक है, जो इनका उस प्रकार से जो एक मानसिक विकास है वो विकसित नहीं हो पाता है। बहुत जगह ऐसा देखा है फ्रेंड, जिस जिन बच्चों का आईक्यू लेवल देखिए बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है, वो जब क्लास में बैठते हैं तो जब टीचर कुछ पढ़ाता है, ठीक है, तो वो आगे निकल जाते हैं और जो टीचर होते हैं उन्हीं बच्चों को यानी कि उन्हीं बच्चों को केंद्र मान करके वो भी पढ़ाई अपना आगे कर लेते हैं और जो बच्चे होते हैं जिनका आईक्यू लेवल कम होता है वो पीछे छूट जाते हैं, जो कि ऐसा होना नहीं चाहिए। तो जो यानी कि जिनका आईक्यू लेवल कम होता है फ्रेंड्स, उनके मानसिक विकास को बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो विद्यालय है यहाँ पर सबसे ज़्यादा परिवार, सॉरी, यहाँ पर जो सबसे ज़्यादा आपको प्रभावित करेगा, ठीक है, वो आपका विद्यालय करेगा, परिवार तो करेगा नहीं फ्रेंड्स, समाज तो करेगा नहीं बाल्यावस्था में, ठीक है, और शिक्षक तो बिल्कुल ही नहीं। तो जो विद्यालय है फ्रेंड्स यही आपका करेक्ट होगा। ओके, चलिए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन देखते हैं। और देखिए ये क्वेश्चन हमारा जो होगा आज के लास्ट क्वेश्चन होगा, ठीक है।
देखिए फ्रेंड्स, ये आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, कि मानव इतिहास की सर्वप्रथम संस्था है, ठीक है। आपके देखिए सिलेबस के अकॉर्डिंग है फ्रेंड्स ये, ठीक है, बाहरी क्वेश्चन बिल्कुल नहीं है। जो मानव विकास सॉरी मानव इतिहास की सर्वप्रथम संस्था है वो कौन है? पहला ऑप्शन है विद्यालय, दूसरा है परिवार, तीसरा है समाज और चौथा है समुदाय। तो देखिए फ्रेंड, जो मानव इतिहास की सर्वप्रथम संस्था है वो क्या है? तो वो आपका परिवार है, ठीक है। मानव इतिहास की सर्वप्रथम संस्था जो है वो परिवार है। ओके फ्रेंड, देखिए परिवार से हमें लगता है कि चार पांच क्वेश्चन तो जरूर ही फंसेंगे, ठीक है। और हमने फ्रेंड्स देखिए आपको क्वेश्चन जो है वो कंप्लीट करवा दिया है। और देखिए जो आपके पिछले वीडियो में पड़ा हुआ है, प्रीवियस वीडियो में, वो आप लोग जरूर देखिएगा फ्रेंड्स। हम आप लोगों से रिक्वेस्ट करते हैं कि आप लोग जरूर उसको पढ़िएगा, थोड़ा ध्यान से पढ़िएगा, ठीक है। क्वेश्चन में फंसने की बहुत ही ज़्यादा संभावनाएँ हैं, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही। तो अभी तक जिन लोगों ने हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब नहीं किया है फ्रेंड्स, वो लोग चैनल को लाइक सब्सक्राइब कर दिए, ठीक है। और आज की क्लास में फ्रेंड्स बस इतना ही। और अब हम देखिए अपने अगले क्लास में मिलेंगे, यानी कि कल। तो हम कोशिश करेंगे फ्रेंड्स कि आप सभी लोगों को फोर्थ पेपर के लिए एक क्लास हम कल चला दें, ठीक है। और एक फ्रेंड्स आपका थर्ड पेपर का एक और क्लास होगा जिसमें टॉप ट्वेंटी क्वेश्चंस होंगे या फिर टॉप फिफ्टीन क्वेश्चन होंगे, ठीक है। और वो आपके एग्जाम के लिए बेहद ही महत्वपूर्ण होगा, ठीक है, जो आपके टॉप ट्वेंटी या फिर सॉरी फिफ्टीन क्वेश्चन होंगे, ठीक है। अभी मैंने वो क्वेश्चन यानी कि बनाया नहीं है, ठीक है। मैंने खुद से देखिए अब टाइपिंग करना स्टार्ट कर दिया है, क्योंकि मुझे दूसरे पे भरोसा नहीं है, काफ़ी लेट हो जाता है, ठीक है। तो सारे काम मैंने खुद से ही करना स्टार्ट कर दिया है। तो चलिए फ्रेंड्स, आज की क्लास में बस इतना ही। मिलते हैं अपने अगले क्लास में, यानी कि कल। तब तक के लिए सबको धन्यवाद, थैंक यू. ओके, आप लोग अपनी तैयारी अच्छे से करते रहिए, ठीक है। चलिए ओके, बाय बाय।